जयराम जी की दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, प्रभु से यही कामना है। सभी बड़ों के चरणों में प्रणाम और छोटों को ढेर सारा प्यार। आज मैं फिर आपके समक्ष एक बहुत ही ज़रूरी विषय लेकर उपस्थित हुआ हूँ और आज का हमारा विषय है स्मरण शक्ति बढ़ाना, यानी अपने दिमाग को किस तरह से अद्भुत बनाएँ, अपने दिमाग को किस तरह से तेज बनाएँ, जिससे हमारी याददाश्त बहुत अच्छी रहे। ये कार्य विद्यार्थियों के लिए भी है और उन लोगों के लिए भी है जो अपने दिमाग को बहुमूल, बहुमूल्य शक्तियों का स्वामी बनाना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि उनको सब चीज़ें याद रहें। पहले मेरा सभी जातकों से अनुरोध है जो पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं, कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और हाँ, बेल आइकन को अवश्य दबाएँ ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। अब बात करते हैं अपनी बुद्धि को तेज करने के लिए हम क्या करें। इसमें मैं आपको कुछ चार पांच उपाय बताऊंगा जिससे आप अपनी बुद्धि को बहुत ही विलक्षण, बहुत ही तीव्र, बहुत ही तेज कर सकते हैं। सबसे पहला उपाय, आप चार मुखी, चार मुखी रूद्राक्ष, ओरिजिनल चार मुखी रूद्राक्ष जो होता है हमारा, जो कि ओरिजिनल नेपाल से मिलता है, वो आप पहने गले में। चार मुखी रूद्राक्ष को आप धारण करें, बहुत ज़्यादा अच्छी बुद्धि के लिए। जो लोग चार मुखी रूद्राक्ष पाना चाहते हैं, ये चार मुखी रूद्राक्ष बहुत महंगा नहीं होता और बहुत ही कम रेट पर आपको मिल जाता है। अगर आप चाहो तो हमारे संस्थान से भी फ़ोन करके आप ये रूद्राक्ष मंगा सकते हो। इसकी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी। अगर कोई मंगाना चाहता है तो मंगा सकता है। बहुत ही सस्ता होता है, लेकिन बहुत ही लाभदायक होता है। आपको ओरिजिनल चार मुखी रूद्राक्ष आप तक, घर तक आपके अभिमंत्रित करके पहुंचा दिया जाएगा। उसकी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके अलावा आपको क्या करना है, इसके अलावा आपको आंवले का सेवन करना है, बादाम खाना है। आप बादाम खाइए, आपका दिमाग तेज हो जाएगा। दूसरी बात, आप बादाम रोगन जो तेल आता है मार्केट में, उसकी दो दो बूंद जो है रात को सोने से पहले अपने नाक में डालिए, तो इससे आपकी बुद्धि जो है बहुत तेज हो जाएगी। इस अगर ये तेल उपलब्ध ना हो और अगर आपके पास देसी गाय जो होती है हमारी भारतीय गाय, उसका अगर देसी घी आपको मिल जाए, गाय का देसी घी जो है आपको अगर उपलब्ध हो जाए, तो उसकी दो दो बूंद आप अपने नाक में डालिए और फिर देखिए आपका दिमाग किस प्रकार से तेज होता है। इसके अलावा ब्राह्मी का सेवन करें। ब्राह्मी आंवला का सेवन जैसे मैंने शुरू में ही बताया, तो ब्राह्मी और आंवला इन दोनों का सेवन करके अपनी बुद्धि को तेज कर सकते हो।
अपनी बुद्धि को और अधिक तेज करने के लिए आप रात को सोते समय जो भी घटनाएँ आपके जीवन में घटी हैं एक दिन के अंदर, उन सभी को मेमोराइज करें कि आज पूरे दिन क्या हुआ है। जब आप डेली इन बातों को मेमोराइज करेंगे तो आपको एक एक बात पूरे दिन की याद रहनी आरंभ हो जाएगी, एक एक बात जो है आपको याद रहेगी। तो ध्यान रखें, आप अगर अपनी बुद्धि को बढ़ाना चाहते हैं, चाहे आप विद्यार्थी हैं, अपने पेपरों में अच्छे अंक लेना चाहते हैं आप, या आप कोई कंपटीशन का एग्ज़ाम दे रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपका दिमाग बहुत तेज हो, या आप अपनी दिमाग को बहुत ही अद्भुत बनाना चाहते हैं, तो ये उन जातकों के लिए है ये वीडियो जो अपने दिमाग को बहुत ज़्यादा तेज़ करना चाहते हैं। तो वो ये सभी क्रियाएँ करें जो मैंने उनको बताई हैं। आप जो जानकारी पाना चाहते हैं इस विषय पर और, तो वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए फ़ोन नंबर पर फ़ोन करके इस बारे में जानकारी पा सकते हैं। इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। प्रभु की कृपा आप पर बने, आपका दिमाग बहुत तीव्र हो। इसी के साथ आपसे विदा लेते हैं। जय राम जी की, जय श्री राम।